दोस्तों, इस वीडियो के माध्यम से दूसरे रोमांचकारी सफ़र पर निकलते हैं, जहां हम एरिया के हिसाब से सबसे बड़े एयरपोर्ट के खजाने को खोलेंगे, यानी largest airport by area. और वो एयरपोर्ट है सऊदी अरब का king Fahd international airport. King Fahd international airport Saudi अरब के ईस्टर्न जोन की राजधानी दमम में स्थित है। यहाँ के विशालकाय विमान उड़ान विस्तार से भरा पड़ा है, जो हर साल लाखों यात्रियों को अपनी गोद में समेटता है। अपनी साँसें थामिए मेरे दोस्तों, क्योंकि इस एयरपोर्ट के क्षेत्र की विशालता आपको आश्चर्यचकित कर देगी। क्या आप इसके एरिया का अनुमान लगा सकते हैं? दस हज़ार एकड़, बीस हज़ार एकड़ या अधिकतम पचास हज़ार एकड़? सच्चाई आपको विश्वास से परे आश्चर्यचकित कर देगी। आइए आपको एक रहस्यमय तुलना के साथ परिचय कराते हैं। यह संपत्ति न्यूयॉर्क शहर या अपने पड़ोसी देश बहरीन से भी बड़ी है। क्या आप सोच सकते हैं? आइए इस एयरपोर्ट के अद्भुत विस्तार में खो जाएँ और देखें कि यह कितने बड़े एरिया में फैला हुआ है। King Fahd international airport आश्चर्यजनक रूप से एक लाख इक्यानवे हज़ार सात सौ तिरपन एकड़ यानी लगभग सात सौ छिहत्तर स्क्वायर किलोमीटर में फैला हुआ है, जो इसे लैंड एरिया के मामले में दुनिया का सबसे बड़ा एयरपोर्ट बनाता है। संक्षेप में कहें तो यह वाकई में अविश्वसनीय है। सबसे दिलचस्प बात तो यह है कि पहले यह अमेरिकी एयरबेस था, जिसका उपयोग मुख्य रूप से खाड़ी युद्ध के दौरान किया गया था, जो एक समय में युद्ध से संबंधित संघर्षों का केंद्र था। आज वही स्थान एक भव्य और अद्भुत विश्व प्रसिद्ध एयरपोर्ट के रूप में अपने नए यात्रियों का स्वागत करता है। King Fahd international airport 28 नवंबर 1999 में संचालन के लिए खोला गया था। अगर रनवे की बात करें तो इस विशाल एयरपोर्ट पर एक नहीं बल्कि दो विस्मयकारी रनवे हैं, जो आश्चर्यजनक रूप से ढाई मील यानी लगभग चार किलोमीटर लंबे हैं। दोस्तों, आइए king Fahd international airport की एक मंत्रमुग्ध यात्रा पर चलते हैं, जहां तीन शानदार टर्मिनल इमारतें अपने बेमिसाल उद्देश्य और भव्यता के साथ खड़ी हैं। आज हम इनकी खूबसूरती और महत्व का अनुभव करेंगे। पहला यात्री टर्मिनल है, जो सभी घूमने वालों के लिए सेवा और सुविधा प्रदान करता है। यात्री टर्मिनल में छह फ्लोर हैं, जिनमें से पहला, दूसरा और पांचवा फ्लोर पैसेंजर प्रोसेसिंग के लिए आवंटित किए गए हैं। तीसरा फ्लोर अराइवल के लिए, छठा फ्लोर डिपार्चर के लिए और चौथा फ्लोर बोर्डिंग के लिए आवंटित किया गया है। तीन लाख सत्ताईस हज़ार वर्ग मीटर यानी लगभग पैंतीस लाख उन्नीस हज़ार सात सौ अट्ठानवे वर्ग फीट में फैला यात्री टर्मिनल मानवीय उपलब्धि का एक शानदार प्रमाण है। इसके बाद दूसरा टर्मिनल यानी अरामको टर्मिनल है, जो विशेष रूप से सऊदी अरामको कर्मचारियों के लिए रिजर्व्ड है। यहाँ सऊदी अरामको ईंधन आपूर्ति और ईंधन उपकरण के रखरखाव की जिम्मेदारी लेता है। अब बारी आती है तीसरे नंबर रॉयल टर्मिनल की, जो सऊदी शाही परिवार, सरकारी अधिकारियों और सम्मानित गणमान्य व्यक्तियों के लिए आरक्षित है। एक लाख सतहत्तर हजार वर्ग फुट में फैले इस भव्य स्थान में एक ड्यूटी फ्री स्टोर, एक शानदार रेस्टोरेंट और एक रॉयल हॉल है, जो अपने स्पेशल गेस्ट को बेहतरीन सुविधाएं और सेवाएं प्रदान करता है। इस एयरपोर्ट की विशालता के बीच एक पूजा स्थल भी है, कार पार्क की छत पर बसा हुआ एक लैंडस्केप क्षेत्र, जिसमें चार लाख सत्तानवे हज़ार दो सौ बानवे वर्ग फुट में एक शानदार भव्य मस्जिद बनी हुई है, जो दो हज़ार भक्तों को प्रार्थना करने के लिए आमंत्रित करती है। आइए कार्गो के बारे में ना भूलें। दो मंजिला एयर कार्गो बिल्डिंग चार लाख पच्चीस हज़ार वर्ग फीट में फैली हुई है। इसमें चौरानवे हज़ार मैट्रिक टन इनकमिंग और आउटगोइंग कार्गो की क्षमता है। और यही नहीं, यहाँ आकाश को भेदते हुए पिचासी मीटर यानी दो सौ इक्यासी फीट ऊँचा कंट्रोल टावर है, जो 30 मंजिला इमारत की ऊंचाई के बराबर है। अभी तक आप सभी आश्चर्यचकित महसूस कर रहे होंगे। खैर, आइए एक लंबी सांस लें और विशाल पार्किंग एरिया का पता लगाएँ, जो उन्नीस लाख दो हज़ार पाँच सौ तैंतालीस वर्ग फुट को कवर करता है, जो मुख्य टर्मिनल भवन के ठीक बगल में लगभग पाँच हज़ार कारों के लिए पार्किंग की जगह प्रदान करता है। इतना ही नहीं, सिंगल स्टोरी कैटरिंग बिल्डिंग अपने स्वाद को लुभाने के लिए तैयार है, जो एक ही दिन में आठ हज़ार विमान भोजन, एक हज़ार कर्मचारियों के भोजन और विशेष रूप से रॉयल पवेलियन किचन के लिए 300 भोजन का उत्पादन करती है। और इस सारी भव्यता के बीच एयरपोर्ट अपनी खुद की नर्सरी का दावा करता है, जो लगभग तेईस लाख बीस हज़ार चार सौ तिहत्तर वर्ग फुट भूमि पर हरियाली और जीवन फैलाता है, जिसमें तीन ग्रीन हाउस और हरे भरे खेत शामिल हैं। मुझे यकीन है कि आपने ऐसे चमत्कारों की उम्मीद नहीं की होगी। यह हवाई अड्डा सिर्फ एक ट्रांसपोर्टेशन हब से कहीं अधिक है। यहाँ अपनी ही एक दुनिया है, जहाँ डिवोशन, कार्गो, ऊँची संरचनाएँ, विशाल पार्किंग और हरी भरी हरियाली के साथ मिलकर यात्री और आगंतुकों के लिए एक शानदार अनुभव बनाती है। दोस्तों, क्षेत्र के अनुसार सबसे बड़े हवाई अड्डे की जर्नी यहीं समाप्त होती है। अगले वीडियो के लिए बने रहें, जहां हम आपको विश्व के सर्वश्रेष्ठ हवाई अड्डे की खोज की यात्रा पर ले जाएँगे, जहां दुनिया का सबसे ऊँचा इंडोर झरना है। वीडियो को लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ शेयर करना ना भूलें। हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर करें। वीडियो को अंत तक देखने के लिए सभी का शुक्रिया। आपसे फिर मुलाकात होगी अगले वीडियो के साथ। धन्यवाद।